नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी दोस्त कविता। Radha ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। होली स्पेशल में आज हम हरियाणा की छोटी काशी के नाम से मशहूर भिवानी की फेमस matar paneer ki juice wali sabzi बनाएंगे। इस सब्जी का टेस्ट थोड़ा खट्टा थोड़ा मीठा होता है और साथ में मिस्सी रोटी भी। इन दोनों का कॉम्बिनेशन कमाल का है। paneer ki juice wali sabzi बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम paneer, दो मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी, दो मीडियम साइज के आलू, दो मीडियम साइज के प्याज का पेस्ट, छः सात छोटे प्याज, छः सात हरी मिर्च कट लगी हुई, कम भी ले सकते हैं, एक कटोरी मटर, आधा कटोरी दही, एक गिलास मौसमी का जूस, दो टेबलस्पून लाल मिर्च, दो टेबलस्पून धनिया पाउडर, दो टेबलस्पून नमक या स्वादानुसार, हाफ टेबलस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून कसूरी मेथी, हाफ टेबलस्पून गरम मसाला, दस पंद्रह काजू बीच से हाफ हाफ किए हुए, दस पंद्रह अंगूर। चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम मिस्सी रोटी की तैयारी करेंगे। एक परात में दो कटोरी बेसन और एक कटोरी गेहूं का आटा डालेंगे। एक स्पून कसूरी मेथी को हाथों से मसल कर डालेंगे। एक स्पून अजवाइन को हाथों से मसल कर डालेंगे। एक पिंच हींग डालेंगे। एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून घी डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना पानी डालकर रोटी की तरह सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। एक स्पून घी लगाकर आटे को अच्छे से मलेंगे। आटे को आधा से एक घंटे तक ढककर रखेंगे। कढ़ाई में दो बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे। ये सब्जी देसी घी में ही बनाई जाती है, आप चाहें तो ऑयल भी ले सकते हैं। घी के गर्म होने पर आलू डालेंगे। दोनों साइड से ब्राउन होने पर आलू को निकालेंगे। अब कढ़ाई में प्याज डालेंगे, इसे चलाएंगे। हरी मिर्ची को भी फ्राई करेंगे। दो मिनट के बाद हरी मिर्च को निकालेंगे। प्याज को डीप फ्राई करने के लिए कढ़ाई को थोड़ा आड़ा करेंगे। अब प्याज को निकालेंगे। अब paneer फ्राई करेंगे। दो तीन मिनट के बाद paneer को चलाएंगे। दो तीन मिनट के बाद paneer को पलटेंगे।
दोनों साइड से ब्राउन होने पर paneer को एक बाउल में पानी डालकर इसमें paneer डालेंगे। पानी में paneer डालने से paneer सॉफ्ट बना रहेगा। कढ़ाई से एक्स्ट्रा घी निकालकर काजू फ्राई करेंगे। अब कढ़ाई में प्याज का पेस्ट डालेंगे। फास्ट कुकिंग करने के लिए प्याज में थोड़ा नमक डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज के कलर चेंज होने पर लाल मिर्च और हल्दी डालेंगे। धनिया पाउडर डालेंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। टोमेटो प्यूरी डालेंगे। बाकी बचा नमक डालेंगे। अब मटर डालेंगे। मटर को तीन चार मिनट तक ढककर पकाएंगे। हमारा मसाला भी अच्छे से भुन जाएगा और मटर भी पक जाएंगे। तीन चार मिनट के बाद ढक्कन को हटाकर देखते हैं। मटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब कढ़ाई में दही डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर दही को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला अच्छे से भुनने के बाद पानी से निकालकर paneer को कढ़ाई में डालेंगे। फ्राई किए गए आलू, प्याज और हरी मिर्च डालेंगे। मसाले में दो तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। काजू और अंगूर डालेंगे। अब paneer का पानी सब्जी में डालेंगे। एक कटोरी पानी और डालेंगे। सब्जी में ग्रेवी अपनी पसंद के अनुसार कर सकते हैं, पतली या गाढ़ी। ग्रेवी को तीन चार मिनट तक ढककर पकाएंगे। अब सब्जी में मौसमी का जूस डालेंगे।
अच्छे से मिक्स करेंगे। दो तीन मिनट तक इसको ढककर पकाएंगे। ढक्कन को हटाकर देखते हैं। सब्जी हमारी बन चुकी है। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला डालेंगे। गैस की फ्लेम ऑफ है। तवे पर ड्राई रोस्ट की गई कसूरी मेथी डालेंगे। कटा हरा धनिया डालेंगे।
सबको अच्छे से मिक्स करेंगे।
45 मिनट के बाद आटे को खोलकर देखते हैं। हमारा स्मूथ आटा बनकर तैयार है। आटे को पहले रोल करेंगे, अब बीच से आधा करेंगे। पेड़े बनाने के लिए आटे को रोल करेंगे। नाइफ से इसके पेड़े काटेंगे। रोटी का साइज अपनी पसंद के अनुसार छोटा या बड़ा कर सकते हैं। सारे पेड़े इसी तरह काट कर तैयार करेंगे। अब पेड़े की लोई बनाएंगे। सारी लोई इसी तरह बनाकर तैयार करेंगे। परात में आटा डालेंगे। लोई को आटे में लपेटकर रोटी बेलेंगे। गैस पर हमने मीडियम फ्लेम पर तवा गरम होने रख दिया था। मिस्सी रोटी गेहूं की रोटी से थोड़ी मोटी ही बनती है। अब एक और रोटी बेल कर दिखाते हैं। लोई में ज़्यादा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। तवे का टेम्परेचर देखने के लिए थोड़ा सा घी या तेल अप्लाई करेंगे। तवे से धुआं उठने पर मीडियम फ्लेम पर रोटी डालेंगे। दो तीन मिनट के बाद रोटी को पलटेंगे। नीचे से सिकने के बाद रोटी को सेकेंगे। हमारी फूली फूली मिस्सी रोटी बनकर तैयार है। एक दूसरी रोटी सेक कर दिखाते हैं। दो तीन मिनट के बाद रोटी को पलटेंगे। नीचे से सिकने के बाद इसे गैस पर सेकेंगे। रोटी के ऊपर देसी घी, घर का बटर या अमूल बटर अप्लाई कर सकते हैं।
हमारी फूली फूली मिस्सी रोटी है ना शानदार। मिस्सी रोटी को matarpaneer ki juice wali sabzi, नींबू और मिस्सी रोटी के साथ सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and bye bye.